12 फरवरी, पापों और कष्टों से मुक्ति दिलाने वाली शनिवारी जया एकादशी। पीपल पर चढ़ाते यह एक चीज होगा सभी परेशानियों का अंत। पूरी साल खिंचा चला आएगा पैसा और भूल कर भी ना करें ये सात काम। ओम गण श्री महागणेशाय नमः। राधे राधे दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, पुराणों के अनुसार भगवान विष्णु ने एकादशी व्रत को सभी व्रतों में सर्वश्रेष्ठ बताया है। इसे व्रतों का राजा भी कहा जाता है। हर माह में दो एकादशी आती हैं और हर एकादशी का अपना एक विशेष महत्व होता है। माघ का पवित्र माह चल रहा है। माघ मास की शुक्ल पक्ष की एकादशी को जया एकादशी कहते हैं। भगवान श्री कृष्ण ने स्वयं इस व्रत के महत्व को बताते हुए कहा था कि जया एकादशी का व्रत करने से व्यक्ति भूत पिशाच की योनि से मुक्त हो जाता है तथा श्रद्धा पूर्वक इस एकादशी का व्रत करने से ब्रह्म हत्या जैसे महापाप से भी मुक्ति मिलती है और भगवान विष्णु maa laxmi की कृपा से जीवन में सुख समृद्धि आती है। इंद्रलोक की अप्सरा को श्राप के कारण जब पिशाच योनि में जन्म लेना पड़ा था, तब उन्होंने जया एकादशी का व्रत करके ही पिशाच योनि से मुक्ति पाई थी। इस बार जया एकादशी का व्रत 12 फरवरी दिन शनिवार को रखा जाएगा और व्रत का पारण 13 फरवरी को किया जाएगा। व्रत पारण करने का शुभ मुहूर्त है 13 फरवरी की सुबह सात बजकर एक मिनट से सुबह नौ बजकर पंद्रह मिनट तक। दोस्तों, द्वादशी तिथि 13 फरवरी को शाम छह बजकर बयालीस मिनट पर समाप्त होगी, इसलिए अगर आप शुभ मुहूर्त में पारण ना कर सकें तो शाम छह बजकर बयालीस मिनट से पहले अवश्य ही कर लें, क्योंकि द्वादशी तिथि में व्रत का पारण करने से ही एकादशी व्रत पूर्ण होता है। दोस्तों, जया एकादशी कष्टों से मुक्ति दिलाने वाली और मोक्ष प्रदान करने वाली होती है। इस दिन भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन करना चाहिए। इस बार की जया एकादशी बहुत खास है, क्योंकि इस बार जया एकादशी शनिवार के दिन है। जया एकादशी कष्टों और पापों से मुक्ति दिलाने के साथ ही प्रेत योनि से भी मुक्ति दिलाती है। अगर इस व्रत को कर अपने पितरों को अर्पित किया जाए तो इससे पितृ भी प्रेत योनि से मुक्त हो जाते हैं। इसलिए इस एकादशी पर पीपल वृक्ष का विशेष रूप से पूजन किया जाता है, क्योंकि पीपल वृक्ष में भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ ही पितरों का भी वास होता है। और इस बार जया एकादशी शनिवार के दिन है। शनिवार के दिन भी पीपल वृक्ष का विशेष रूप से पूजन किया जाता है। शनिवार के दिन पीपल वृक्ष का पूजन करने से उसका कई गुना अधिक पुण्य फल प्राप्त होता है।
और इस बार जया एकादशी शनिवार के दिन होने से इस एकादशी का महत्व और अधिक बढ़ गया है। शनिवार और जया एकादशी के इस शुभ संयोग पर पीपल वृक्ष का पूजन अवश्य ही करें। आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहे हैं जिसे अगर आप इस एकादशी पर पीपल वृक्ष पर चढ़ा देते हैं तो इससे आपको भगवान लक्ष्मी नारायण की असीम कृपा प्राप्त होगी। भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा से कष्टों से छुटकारा मिलेगा और जन्मों जन्मों के पापों का भी नाश हो जाएगा। घर में चली आ रही धन संबंधी समस्या अवश्य ही दूर हो जाएगी, क्योंकि एकादशी के दिन maa laxmi पीपल वृक्ष में अवश्य ही वास करती हैं। भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा से पितरों की भी आत्मा को शांति मिलेगी, पितृ प्रसन्न होंगे, इससे पितरों का आशीर्वाद प्राप्त होगा और पितरों के आशीर्वाद से बिगड़े कार्य भी बनने लग जाएंगे। पीपल वृक्ष का पूजन करने के लिए सबसे पहले स्नान का स्वच्छ वस्त्र धारण करें। दोस्तों, एकादशी के दिन स्नान के जल में एक चुटकी हल्दी मिलाकर उससे स्नान करें और स्नान करते समय ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करें। ऐसा करने से भगवान विष्णु जी की कृपा से कष्टों से छुटकारा तो मिलता ही है, साथ ही वैवाहिक जीवन सुखमय बनता है और जिनके विवाह में अगर विलंब आ रहा होता है तो वह भी दूर हो जाता है और जल्द विवाह के योग बनते हैं। स्नान के पश्चात शुभ रंग के वस्त्र पहने। आज के दिन भूलकर भी काले, कत्थई, नीले यानी कि ब्लैक, ब्राउन और ब्लू कलर के कपड़े ना पहने, क्योंकि इन्हें अशुभ माना जाता है और भगवान लक्ष्मी नारायण का पूजन सदैव शुभ रंग के वस्त्र पहनकर ही करना चाहिए। अब आप एक लोटे में शुद्ध जल लें। पीपल वृक्ष का पूजन करने के लिए आप पीतल का या तांबे का लोटा लें। अगर यह ना हो तो स्टील का भी आप लोटा या कोई पात्र ले सकते हैं, लेकिन भूलकर भी कांच का, चीनी मिट्टी का या प्लास्टिक का बर्तन ना लें। अब जल लेने के पश्चात आपके घर अगर गंगा जल है तो इस जल में थोड़ा सा गंगा जल भी मिला लें। अब दोस्तों, आपको इस जल में दो बताशे डालने हैं। अगर बताशे ना हो तो आप एक चम्मच शक्कर डालें और उसे चम्मच की सहायता से इसमें अच्छी तरह से घोल दें। अब दोस्तों, आप इस जल में एक चुटकी हल्दी और एक चुटकी कुमकुम डालें। कुमकुम यानी कि पूजन में इस्तेमाल होने वाली लाल रंग की रोली या सिंदूर। अगर वह ना हो तो आप लाल चंदन भी डाल सकते हैं।
अगर दोस्तों आपके पास पुष्प हो तो आप इसमें दो पुष्प डाल दें। अगर लाल रंग का पुष्प हो तो इसमें लाल रंग का पुष्प डालें, क्योंकि लाल रंग maa laxmi को अत्यधिक प्रिय है और लाल रंग सौभाग्य का रंग भी होता है। इस तरह जल का पात्र तैयार करने के पश्चात दोस्तों अब आप पीपल वृक्ष पर जाएं। अगर आपके घर के पास मंदिर हो और मंदिर के पास पीपल का वृक्ष हो या मंदिर में हो तो आप उस पीपल वृक्ष का पूजन करें। कोशिश करें कि सुनसान स्थान वाले पीपल वृक्ष का पूजन ना करें, क्योंकि भगवान ने पीपल वृक्ष में सभी को स्थान दिया है। पीपल वृक्ष में जहाँ सभी देवी देवता और पितृ होते हैं, वहीं पर पीपल वृक्ष में भूत प्रेत का भी वास होता है। इसलिए अगर आपके घर के पास मंदिर में या फिर चहल पहल के स्थान पर पीपल वृक्ष है और सुनसान स्थान पर भी पीपल वृक्ष है और आपके पास ऑप्शन है, तो आप मंदिर वाले पीपल वृक्ष का ही पूजन करें। जो पीपल वृक्ष बिल्कुल जंगल में निर्जन स्थान पर होता है और जिसका पूजन नहीं किया जाता, जहां चहल पहल नहीं होती, उस पीपल वृक्ष पर नहीं जाना चाहिए। दोस्तों अब यह जल आपको पीपल वृक्ष पर अर्पित करना है। अगर पीपल वृक्ष के आसपास खुली जगह है तो आप पीपल वृक्ष के पास ऐसे खड़े हों कि आपका मुख पूर्व दिशा की तरफ हो। अब आप पीपल वृक्ष पर धीरे धीरे जल चढ़ाएं। पीपल वृक्ष पर जल चढ़ाते समय भगवान विष्णु जी के द्वादश मंत्र ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करें। दोस्तों मंत्र का जाप करते हुए आपको धीरे धीरे पीपल वृक्ष पर यह जल चढ़ाना है। जल चढ़ाने के बाद जल के पात्र में अगर पुष्प, बताशा या थोड़ी शक्कर रह जाती है तो उसे आप हाथ से निकालकर जल के स्थान पर ही डाल दें। जल चढ़ाने के पश्चात जल चढ़ाने के स्थान से ही आपको पीपल वृक्ष की ग्यारह परिक्रमा करनी है और परिक्रमा करते समय भी आपको ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करते रहना है। जल चढ़ाने के पश्चात भगवान श्री गणेश को प्रणाम कर भगवान लक्ष्मी नारायण को प्रणाम करें और पीपल में स्थापित समस्त देवी देवताओं को प्रणाम करें और जाने अनजाने में की गई सभी गलतियों की क्षमा मांगें। अब आप पापों से मुक्ति दिलाने की भगवान जी से प्रार्थना करें। आपके जीवन में जो भी समस्या चल रही है, मन ही मन वह आप भगवान जी से कहें और उन समस्याओं को दूर करने की, कष्टों से मुक्ति दिलाने की प्रार्थना करें। इसके पश्चात पितरों की आत्मा की शांति की प्रार्थना करें और पितृदोष से मुक्ति दिलाने की भी भगवान से प्रार्थना करें। दोस्तों पीपल वृक्ष में भगवान लक्ष्मी नारायण का वास होता है। इस तरह आज के दिन पीपल वृक्ष का पूजन करने से भगवान लक्ष्मी नारायण की असीम कृपा प्राप्त होती है और घर में चली आ रही धन संबंधी समस्या जल्द ही दूर हो जाती है। घर में सुख समृद्धि और शांति का वास होता है। घर परिवार में खुशहाली आती है। पापों का नाश हो जाता है। पापों से मुक्ति मिलने के बाद दुर्भाग्य भी सौभाग्य में परिवर्तित हो जाता है। साथ ही पितरों की आत्मा को शांति मिलती है, जिससे पितृ प्रसन्न हो अपना आशीर्वाद देते हैं और पितरों के आशीर्वाद से बिगड़े कार्य भी बनने लग जाते हैं। पीपल वृक्ष में भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ ही समस्त देवी देवताओं का वास होता है और इस तरह पीपल वृक्ष का पूजन करने से भगवान लक्ष्मी नारायण के साथ ही समस्त देवी देवताओं की भी कृपा प्राप्त होती है और ग्रह बाधा, ग्रह पीड़ा भी दूर होती है। दोस्तों, इस तरह पीपल वृक्ष का पूजन आपको सूर्य उदय होने के बाद और सूर्यास्त से पहले ही करना है। अगर आप सूर्यास्त से पहले पूजन नहीं कर पाए हैं तो सूर्यास्त के बाद रात आठ बजे तक आप पीपल वृक्ष का पूजन कर सकते हैं, लेकिन सूर्यास्त के बाद आपको पीपल वृक्ष पर जल नहीं चढ़ाना है। आप सूर्यास्त के बाद पीपल वृक्ष के पास एक दिया जलाएं। इसके लिए आप घी का दिया बनाएं। जी हाँ दोस्तों, आज के दिन आपको तेल का नहीं बल्कि घी का दिया पीपल वृक्ष पर जलाना चाहिए, क्योंकि आज हम यह दिया भगवान लक्ष्मी नारायण के लिए जला रहे हैं। इसके लिए आप एक मिट्टी का दिया लें या फिर एक आटे का दिया लें। आटे का दिया अगर ले रहे हैं तो बिना नमक का साफ मड़ा हुआ आटा लें और उसका दिया बनाएं। अब इसमें रुई की बाती लगाएं और घी भरें। दिया आपको इस प्रकार जलाना है कि दिए की बाती की जो लो है वह पूर्व दिशा की तरफ होनी चाहिए। इस तरह दिया जलाकर आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का कम से कम ग्यारह बार जाप करें और फिर इसी तरह प्रार्थना करें। ऐसा करने से भी भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा प्राप्त होती है। लेकिन ध्यान रखें, रात्रि आठ बजे के बाद पीपल वृक्ष का पूजन ना करें। पूजन करते समय कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें। महिलाएं सिर ढककर ही पूजन करें, कन्याएं हैं उन्हें भी सिर ढककर ही पूजन करना चाहिए। झूठे मुंह से पीपल वृक्ष के पास ना जाएं। अधिकतर हम बच्चों को साथ ले जाते हैं, लेकिन बच्चों को भी साथ ले जाते समय ध्यान रखें कि बच्चों का मुंह झूठा ना हो। पीपल वृक्ष पर जो दिया जलाया है उससे आरती ना लें। सूर्यास्त के बाद पीपल वृक्ष का स्पर्श ना करें। जो जल चढ़ाया है उसे अपने माथे से ना लगाएं। पीपल वृक्ष का पूजन करते समय इन बातों का विशेष ध्यान रखें। आज के दिन इस विधि से पीपल वृक्ष का पूजन कर भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा अवश्य ही प्राप्त करें। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। प्लीज लाइक करें, हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और रिश्तेदारों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, जिससे वह भी इसका लाभ उठा सकें। हमारे और भी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. Radhe Radhe.